Welcome to Humanities Honour Hai. Please share, like and subscribe. Welcome back everybody. तो आज हम इस वीडियो में MIXED Farming वाले कॉन्सेप्ट को समझ के टाटा बाय बाय बोल देंगे। MIXED Farming को एक मॉडरेट साइज के लैंड के ऊपर करा जाता है, मतलब लैंड साइज ना ज्यादा बड़ी होती है ना ज्यादा छोटी, लैंड साइज मॉडरेट होती है, मतलब मीडियम। MIXED Farming में जो क्रॉप्स उगाई जाती हैं वो है मेज, वीट, ओट, बार्ले, राई, रूट क्रॉप, फॉडर। इन क्रॉप्स को याद रखने के लिए एक ट्रिक है, मिक्स मेज विथ वो वाली बर्फ। मिक्स से तुम्हें ये याद रहेगा कि ये MIXED Farming वाली क्रॉप्स हैं। कौन-कौन सी क्रॉप आती हैं? मेज, विथ को तुम छोड़ दो, वो में डब्लू से वीट हो गया, ओ से ओट्स हो गए, बर्फ में बी से बार्ले हो गया, आर से राई हो गया, आर से रूट क्रॉप्स हो गया और एफ से फॉडर हो गया। रूट क्रॉप के एग्जाम्पल हैं जैसे कैरेट, रेडिश, पोटैटो। किसी भी क्रॉप की ग्रेन हार्वेस्ट करने के बाद, वेजिटेबल या फ्रूट तोड़ने के बाद जो उसका स्टेम और लीव्स बच जाते हैं, जिन्हें हम गाय, भैंस या फिर पिग्स को खिला सकते हैं, उसे हम फॉडर कहते हैं। MIXED Farming में हम क्रॉप रोटेशन और इंटरक्रॉपिंग भी प्रैक्टिस करते हैं, जिससे हमारी सॉइल की फर्टिलिटी मेंटेन रहती है। चलो मैं तुम्हें इन दोनों टर्म्स के मतलब समझा देता हूं। जैसे तुमने सबसे पहले अपनी पूरी फील्ड के ऊपर सिर्फ और सिर्फ वीट ग्रो करी है, फिर वीट को हार्वेस्ट करने के बाद तुम अपने पूरे फार्म के ऊपर मेज को ग्रो कर देते हो। मेज हार्वेस्ट करने के बाद तुम रूट क्रॉप्स को ग्रो कर देते हो अपने पूरी फील्ड के ऊपर। इस प्रोसेस को हम कहते हैं क्रॉप रोटेशन। अब इंटरक्रॉपिंग क्या होता है? एक ही लैंड के ऊपर तुमने दो या तीन क्रॉप्स को जब ग्रो किया है तो उसे हम कहते हैं इंटरक्रॉपिंग। MIXED Farming में हम क्रॉप कल्टीवेशन के साथ-साथ एनिमल हस्बेंड्री भी करते हैं, मतलब हम एनिमल्स को भी डोमेस्टिकेट करते हैं। अभी देखो और समझो कि हम एनिमल हस्बेंड्री क्यों कर पाते हैं। जैसे ये एक मेज का प्लांट है, तो भुट्टे तोड़ने के बाद इसके ये जो स्टेम और लीव्स बचे हैं वो हम अपने कैटल को डाल सकते हैं और इसे ही हम कहते हैं फॉडर। फॉडर को हिंदी में हरा चारा कहा जाता है और MIXED Farming वाले भी पेस्टोरल एनिमल्स ही पालते हैं। For example cattle, sheep, pig, poultry. Poultry का मतलब होता है मुर्गियों को पालना। अब ये जो क्रॉप्स इसने खेत में लगाई थी उन्हें बेचकर और इन एनिमल प्रोडक्ट्स को बेचकर एक फार्मर अपनी इनकम जनरेट करता है। और MIXED Farming करने में भी हमें बहुत सारा पैसा चाहिए। फार्मर को एग्रीकल्चर टूल्स खरीदने के लिए पैसे चाहिए होते हैं।
एनिमल्स का शेड बनाने के लिए भी उसे पैसे चाहिए। फर्टिलाइजर एंड ग्रीन मैन्योर खरीदने के लिए भी उसे पैसे चाहिए। और जब फार्मर किसी एक्सपर्ट से पूछता है कि मैं क्रॉप रोटेशन के लिए अगली क्रॉप कौन सी लगाऊं, तो ये सब सलाह मशवरा के लिए भी उसे पैसे चाहिए। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यार, आजकल तो फ्री में कोई एडवाइस भी नहीं देता। अपनी दुख भरी लाइफ को मैं तुम्हारे सामने नहीं रखना चाहता, तो इसीलिए हम MIXED Farming का map work कर लेते हैं। हमारा फर्स्ट रीजन है north western Europe. Next area है ईस्टर्न नॉर्थ अमेरिका, या फिर तुम इसे नॉर्थ ईस्टर्न अमेरिका भी कह सकते हो। यूरेशिया के कुछ पार्ट्स में भी MIXED Farming को प्रैक्टिस किया जाता है। ये रीजन जो कि तुम्हें ग्लोब के ऊपर शेडेड दिख रहा है, इसे हम कहते हैं टेम्परेट लैटिट्यूड। हमारा फोर्थ एरिया जहां पर MIXED Farming प्रैक्टिस की जाती है वो है the temperate latitudes of southern continent. मतलब टेम्परेट लैटिट्यूड्स के ऊपर कुछ कंट्रीज सिचुएटेड हैं जहां पे MIXED Farming की जाती है। North western Europe and eastern North America, ये दोनों मैप पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो अब मैं तुम्हें थोड़ी सी इलेवेंथ क्लास की ज्योग्राफी भी पढ़ा देता हूं। ये जो रीजन तुम्हें दिख रहा है इसे हम कहते हैं ट्रॉपिकल एरिया। ट्रॉपिकल के ऊपर आते हैं टेम्परेट रीजन और उसके ऊपर आता है फ्रिजिड जोन। चलो तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में डेयरी फार्मिंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, कीप स्टडिंग।